नमस्कार, आज बात करेंगे Kumari asav के बारे में। ये बहुत ही बढ़िया Liver Tonic है, यकृत के लिए ये जानी मानी रसायन द्रव्य है। उसमें कोरफड़ रहती है, हिरडा रहता है, धाइटी रहती है, जायफल है, लवंग है, कंकोड़ है, जटामासी, चव्य चित्रक, जायपत्र, भेड़ा, पुष्कर मूल, ताम्र भस्म और लोह भस्म भी है। इसमें सबसे बढ़िया जो इंपॉर्टेंट कंटेंट है वो है कोरफड़ का मतलब एलोवेरा, या जिसको संस्कृत में कुमारी कहा जाता है। ठीक है, तो इसके दो प्रकार के प्रोडक्ट्स मार्केट में अवेलेबल है। Kumari asav no 1 है, Kumari asav no 3 है। Kumari asav 2 नहीं होता। Kumari asav no 1, Kumari asav no 3। क्या फर्क है इसमें? Kumari asav no 1 जो है वो ताम्र संस्कारित है, उसमें ताम्र है, कॉपर है। तो ताम्र भस्म मिलाने के कारण उसके जो संस्कार है वो Kumari asav no 1 में दिखाई देते हैं। ताम्र के गुण है तीक्ष्ण और उष्ण और पित्त निस्सारण का वो कार्य करता है। तो इसके लिए Kumari asav no 1 ज़्यादा स्ट्रांग, ज़्यादा पोटेंट, ज़्यादा कार्यकारी होता है। तो उसका उपयोग एडल्ट्स में, हाँ, और जो भी सीरियस शिकायत है यकृत के बारे में उसमें किया जाता है। Kumari asav no 3 ताम्र विरहित होने के कारण वो जरा सॉफ्ट रहता है और उसका इस्तेमाल हम किसमें कर सकते हैं? बच्चों की बीमारियों में, बच्चों के यकृत की बीमारी में कर सकते हैं। ये जो एलोवेरा है, कुमारी है, कोरफड़ है, ये अत्यंत जिसको बोलते हैं बिटर टेस्ट है, कड़वी चव रहती है उसके, और ज़्यादातर यकृत के ऊपर वो कार्य करता है। यकृत में जो बाइल सिक्रीशन होता है, पित्त का स्त्राव होता है और उसका जो वहन होना चाहिए, ये सब कार्य कोरफड़ के द्वारा होता है। उससे पचन शक्ति में सुधार आ जाता है और ये इसको मदद, कुमारी कोरफड़ को मदद, चव्य चित्र के जो द्रव्य है वो भी तीक्ष्ण उष्ण गुणात्मक होने के कारण वो सहाय्यभूत होकर वो एकत्रित स्वरूप से पचन में सुधार लाते हैं। उसके बाद उसमें क्या है? लवंग है, जायपत्री है, जायफल है, जटामासी है, कंकोड़ है। ये सब द्रव्य सुगंधी द्रव्य है। सुगंधी द्रव्य आयुर्वेद ने कहा है कि वो वातानुलोमक होते हैं। जो भी एरोमेटिक कंपाउंड्स रहते हैं वो वातानुलोमन, वात का अच्छी तरह से अनुलोमन हो जाता है। वात की जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स हमारे आंत्रों में होती है वो अच्छी तरह से होती है। ठीक है, तो इसके द्वारा क्या होता है, बाय, बाइल हो या एंजाइम्स हो, इसका सब का सब जो सेल्यूलर ट्रांसपोर्ट है वो अच्छी तरह से हो जाएगा। Kumari asav जिसको पीलिया रंग बोलते हैं, काविड़ बोलते हैं, जॉन्डिस बोलते हैं, उसके लिए एक बहुत ही बढ़िया औषध है। आरोग्यवर्धिनी ये एक टैबलेट है, दो दो गोली तीन बार, उसके साथ Kumari asav no 1 देने से ये इफेक्ट, इन्फेक्टिव हेपेटाइटिस जो ए है वो बिल्कुल ही तुरंत अच्छा हो जाएगा, उसमें बिलीरुबिन लेवल तुरंत नीचे आ जाएगी। बच्चों में यकृत दोष निर्माण होने के बाद यकृत का जो आकार है वो बढ़ जाता है। कभी-कभार ये आकार बढ़ जाने के कारण सिरोसिस ऑफ लीवर ये भी हो सकता है, तो उसमें भी ये Kumari asav नंबर एक बहुत ही फायदेमंद है। उसके अलावा जो व्यक्ति अति मद्यपान करता है और भी कुछ रीजंस के कारण यकृत की मतलब कुछ गड़बड़ी हो गई, तो उसमें भी Kumari asav नंबर एक का इस्तेमाल आपने जरूर करना चाहिए। तो पहली बात जॉन्डिस हो गया, सिरोसिस हो गया, लीवर कैंसर हो गया, असाइटिस हो गया, जलोदर उदर, इस सब लोगों इस सब बीमारियों में Kumari asav नंबर एक देनी चाहिए। आगे चलते हैं। यकृत दोष के कारण बहुत बार अजीर्ण हो जाता है, तो भूख नहीं लगती, जैसे रुल्लास नौशिया फीलिंग आ जाता है, पेट में दर्द होता है, पेट में गैस भर जाता है, अस्वस्थ पेशेंट रहता है, जो भी खाता है उसका पचन अच्छी तरह से नहीं हो पाता। ये सब अजीर्ण की लक्षण है। ये बहुत देर तक जब चलती है तो उसमें भी ये Kumari asav आपको देना चाहिए, ठीक है। जंत के कारण भी बहुत बार अजीर्ण होता है, तो जंत में भी हम Kumari asav दे सकते हैं। कुमारी और कोरफड़ पित्त निसारक होने से उसका साथ साथ कफनाशन भी कार्य करती है, और जो हमारी फेफड़े में कफ संचित हो जाता है तो उसके खांसी के लिए भी Kumari asav दे सकते हैं। प्लूरसी बीमारी में, जलपार्श्व में भी इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। जलोदर का कारण अग्निमांद्य रहने के कारण Kumari asav हमें देना चाहिए। तो सारांश रूप में Kumari asav जॉन्डिस में, असाइटिस में, सिरोसिस में, क्रॉनिक इंडाइजेशन, प्लूरसी में ये सब दे सकते हैं। इतना ही नहीं तो प्राकृत अवस्था में भी बच्चों में रेगुलरली हम Kumari asav नंबर तीन का इस्तेमाल करेंगे। इससे भूख बढ़ जाएगी, पचन शक्ति में सुधार लाएगा और उसके कारण ये बच्चों के लिए टॉनिक साबित हो सकता है। तो बच्चों में Kumari asav नंबर तीन देना है और बड़ों में Kumari asav एक देना है। दो दो चार चार चम्मच पानी के साथ दो बार हम दे सकते हैं।